हरियाना प्रदेश के फरीदाबाज शहर की अनिशा रोडा ने शहर और प्रदेश का नाम रोशन किया है चार अगस्त को दिल्ली में आयोजेत फेस आईकॉन 2019 के खिताब से अनिशा रोडा को सम्मानित किया गया है आपको बता दें अनिशा रोडा प्रोफेशनली एक सिंगर है लेकिन उनकी खुबसूरती को लेकर किसी ने एक बार कॉमेंट किया कि आप मॉडली में क्यों नहीं ट्राय करते इसको लेकर अनिशा रोडा ने अपना हाथ मॉडलिंग की दुनिया में आजमाया और पहली बार में ही फेस आईकॉन 2019 का खिताब जीतने में वेखामियाब रही इसी बात का श्रे उन्होंने अपने मेंटॉर गुरू चंदन महता जी को दिया इस मौके पर उन्होंने फरीदाबाद में एक प्रेस वारता आयोजित की और फरीदाबाद के पत्रकारों को जानकारी दी सुनिया क्या कहा मैं अनिशा हरोडा आपकी हर्यानकी बेटी हूँ और मैं प्रोफेशनल सिंगर हूँ और जैसे की अभी मैं 2019 की फेस आइकन बनी हूँ मुझे बहुत खुशी है आप लोग मुझे बहुत सपोर्ट करते हैं और मैं आपकी हर्यानकी ही बेटी हूँ अब नर लेया जाना और वैसे तो में प्रोफेशनल सिंगर ही हूँ मैंने शॉक शॉक में मॉड्लिंग स्टाट कर दी और मैंने पाटिस्पेट कर लिया मिस्स फेश आइकन में और मेरा ये लक था या किसमत कहलो कि मैं बेनर हो गई हूँ इसमें बट मेरा जो फर्स्ट है कि मैं सिंगर ही रहना चाहती हूँ अगर मॉडलिंग है मुझे चांस मिलेकर तो मैं जरूर चाहूंगी यह चार अगस्त को हुई थी और इसका पार्टी स्पेट एजा मैं वहाँ पर सिंगर ही गई थी मुझे एजा सिंगर उन्होंने स्लेब बट मुझे पता नहीं था कि मैं विनर हो जाओंगी आपका ड्रीम क्या है आगे कहां तक यहां चाहिए मेरा जो ड्रीम है मेरा बेसिकली ड्रीम है प्लेगिंग सिंगिंग करना सिंगर बनना बॉलिवुड में एंट्री लेना और प्लेगिंग करना अनिशन विस तरह से अब मुझे लगता है इंडियन आइडल मेरे फैमिली बेक्डराउंड के बारे मेरे फापा जो है वह बिसमेन है अन्देर मेरी इक सिस्टर है ममा है और अधर मेरे हस्बेंड है वह अकाउंटेंट है ने एक मेरे छोटा सा बेटा है चार साल का मैं अब बेसिकली फ़र्दा अन्देर नायम और शान करूँ करताूंगी मैंने देख आंडकर फैदाबधोगे से रोजically एक ज्या बेचिताया ऑह लाग आच के सिंगर्दा के हैं कि हम तो डेली के हैं लेकिन मैं ग कहा हुँगी हुआंगी मैं ऐसे हुआङा चाहुईंगी आठाने के सिंगर्श्यक के जाती है तो मौडलिंग में आगे आई हैं तो मौडलिंग अगर मुझे मॉडलिंग में चांस मिलेगा तो मैं ज़रूर करना चाहूंगी मैं मल्टी रेलेंटी इन परना चाहती हूं जाती हूं मुझे शॉक है आई मा कोरोग्राफ और सो मैं डान्स टीचर भी रहा चुकी हूं तो मेरा मन है कि मैं सिंगिंग डान्सिंग आक्टिंग और मॉडलिंग में चारव में अपना कुछ न नाम रॉशन कर तो जिस तरह से अपने पैसवारता के दौरांगे कुछ और कोई नगमा सुनाना तो मैं अजा रॉकिंग सिंगर हूं लेकिन आम वर्सेटाइल सिंगर मैं पंजाबी भी गाती हूं हिंदी भी गाती हूं मैं सब गाती हूं तो मैं एक सॉंग लटाजी का सुनाना चाहूंगी लग जागले के फिर ये हसी रात हो ना हो शायद फिर सुचनम में मुलाकात हो ना हो लग जागले से से हम को मिली है आज ये गड़िया नसीब से जीबर के देख लीजिये हम को करीब से Thank you